उत्तरी फ्रांस में french fries एक पसंदीदा खाना है। ओरेली मेरेल की दुकान ला फ्रित ओवेलिनी नोआज पर लोग जल्द ही लंच के लिए आने लगेंगे।
Bah là, du coup, dans 6 minutes. <laughs> Ouais.
ये छह मिनट में तलकर तैयार हो जाएँगे। इन कटे आलुओं को ज्यादा क्रिस्पी बनाने के लिए दो बार तेल में तला जाता है। ओरेली एक हफ्ते में 100 लीटर तेल इस्तेमाल करती हैं। दो साल से उन्होंने बचे हुए तेल को दान करना शुरू किया है।
Parce que du
अपनी बची चीज़ों को रिसाइकिल करना ज़रूरी है। फास्ट फूड रेस्टोरेंट्स के साथ यही बड़ी समस्या है। ये प्रोजेक्ट हमारे समुदाय में काम कर रहा है, ये पर्यावरण के लिए अच्छा है और नौकरियाँ पैदा करता है, यानी इसके फायदे ही फायदे हैं।
faire ça.
Bonjour, la société Geco pour vos bidons d'huile.
Bonjour. Ça marche.
Carlo बतियातो गीको नाम के एनजीओ के लिए काम करते हैं। वो दो या तीन हफ्ते में एक बार ओरेली की छोटी सी दुकान पर आते हैं और पुराना तेल ले जाते हैं। कार्लो का एनजीओ इससे बायोडीजल बनाता है।
Alors les plus gros producteurs, c'est
french fry की छोटी दुकानें उत्तरी इलाके की सबसे बड़ी दानकर्ता हैं, जैसे आज हमें जो मिला।
euh, après euh, les établissements.
फिर हैं स्कूलों के कैफेटेरिया। हमें अस्पतालों से भी कुछ मिल जाता है, लेकिन लोग वहाँ कम ही french fries खाते हैं।
Moins souvent parce que bon, ils mangent pas beaucoup de frites.
Carlo पुराने तेल को सीधे फिल्टरेशन बिल्डिंग में ले जाते हैं, फिर इसे कई प्रक्रियाओं के लिए अलग-अलग मशीनों में डाला जाता है, जो आलू के बचे खुचे टुकड़ों, अन्य गंदगियों और पानी को इससे निकाल देती हैं। मिशेल मिलियारेस ने पंद्रह साल पहले इस एनजीओ की स्थापना की थी। लैब में वो दिखाते हैं कि उनका बनाया ईंधन सिर्फ फिल्टर किया हुआ Cooking oil नहीं है, बचे तेल को बायोडीजल में बदलने की एक प्रक्रिया है।
On va faire réagir l'huile, donc j'ai mis sous, sous agitation là.
हम तेल में अल्कोहल मिलाकर केमिकल रिएक्शन कराते हैं। ये reaction प्राकृतिक तरीके से होने में समय लेती है, इसलिए हम प्रक्रिया को तेज करने के लिए इसमें एक enzyme मिलाते हैं और इस तरह से सारा तेल biodiesel में बदल जाता है।
La réaction se fait bien naturellement, mais elle est lente, surtout euh, on va rajouter une enzyme qui est un catalyseur qui va activer la réaction en sorte qu'elle aille jusqu'à son terme. Donc que toute l'huile soit transformée intégralement en biodiesel.
दस लीटर फ्राइंग तेल से नौ लीटर ईंधन तैयार होता है और बैत्यून ब्रुए के गार्बेज ट्रक डिपो में इसे फ्यूल टैंकों में भरा जाता है। अब तक तीन ट्रक बायोडीजल से चलने लगे हैं। जल्द ही सारे ट्रक इससे चल रहे होंगे।
अच्छा चल रहा है और ये बदबू नहीं मारता, पहले जैसा ही काम कर रहा है।
एक यूरो तीस सेंट प्रति लीटर के दाम में ये आम diesel के मुकाबले थोड़ा सस्ता पड़ता है, लेकिन ये उसके मुकाबले दस फीसदी ज्यादा खर्च होता है। बहरहाल पर्यावरण के लिए ये फायदेमंद है। फ्राइंग ऑयल का इस्तेमाल करके ये शहर कचरा उठाने वाले ट्रकों से हुए ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में नब्बे फीसदी की कमी करना चाहता है।
Mais c'est sur l'ensemble du cycle de
ईंधन के पूरे उत्पादन चक्र के लिए इसका हिसाब लगाया गया है और हमें इसे बहुत दूर से नहीं लाना पड़ता क्योंकि स्थानीय स्तर पर ही इसका उत्पादन होता है। ये सब कुछ ग्रीन हाउस गैसों के उत्पादन को बहुत कम कर देता है।
d'échappement.
गार्बेज ट्रकों को सौ फीसदी फ्राइंग ऑयल diesel से भरे जाने की अनुमति है, लेकिन diesel के इस विकल्प को फ्रांस की सड़कों पर इस्तेमाल करने की छूट अभी नहीं है। सिर्फ छोटा सा प्रयोग किया जा रहा है। लंच के दौरान आने वाले ग्राहक ओरेली की दुकान पर खड़े हैं। फ्राइज तले जा रहे हैं। बचे तेल को बेचने के लिए एक अच्छा बाजार है, लेकिन ओरेली ने इसे बायोडीजल कंपनी को दान करने का फैसला किया है।
यहाँ ऐसी कंपनियाँ हैं जो पुराना तेल खरीद लेती हैं और मैं ऐसा करके मुनाफा कमा सकती हूँ, लेकिन मुझे अभी जो फ़ायदा मिल रहा है वो है पर्यावरण और समाज के प्रति ज़िम्मेदारी का, और मेरे लिए ये मायने रखता है।
Là, avec Geco.
तो इसे कहते हैं स्वाद के साथ साथ पर्यावरण का भी ख्याल रखना।